लोग उन दोनों भाईयों को ना तो हिंदी आती थी केवल इंग्लिस और अपनी जो भासा थी वो उसमें बात कर पा रहे थे तो हलो नमस्कार गुड मॉनिंग रादे रादे दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीदा आप सब ठीकी होंगे तो दोस्तों हमारे यूटूब चैनल मनोच फॉजी ब्लोक्स पर और एक नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज दिन है सुक्रवार का और आज की डेट है चौविशनो दो वजार इकीस सवागे वजए अभी आठ वाई सब हम कड़े इस पक्त द्वार का दिस बंदर के पास यहां से सौ मीटर पीछे ही द्वार का दिस बंदर और यह मेरे पीछे जमना पहले दरमसाला है पहले हवे आज रहना पड़ता है मैं यहां सवारी लेकर आया हुआ हूँ हमाने के लिए जैसे वह आ जाएंगे निकलेंगे और आप जब भी द्वार का दिस मंदर घुमने के लिए तो टाइमिंग जरूर पता कर लें कि यहां पर अलगलग एक गंटे के लिए मंदर खुलता है एक ग गतम होने वाला है लेकिन जब पहुंचे जब तक हो गया थे लेट तो वह भाई चला गया था खाना पीना खाने के लिए अब उसका दुबारा से फोन आ आया है वह आ गया पापस दुकान पर गोल रहा है कि रासन ले जा हुआ बीड़वाड है नहीं है तो मैं और मम्मी ज स्टेशन में लगबक दिड़ गंटे पहले स्टेशन पर आया था और तब से लिए कि अभीता खड़ाई हुआ हूं कोई काम नहीं मिला आज एक दिड़ घंटा जो भी टाइम पास हुआ वह आपस में बत रहाते हुए बात हैं करते हुए निकल गया और एक एक करके दोस्त आज से सुबह मेरी जितनी अच्छी गई थी आज सुबह बहुत अच्छा काम मिल गया के तो मिल गया था क्योंकि कल जब में सामको घर निकल रहा था वसी समय मेरे पास जो बजार है कई बाड़ अपने ब्लोगों में दखा चुका हूं बजार में काभी सारे होटल हैं तो वहीं से एक होटल पर सवारी मिल गई थी मेरे को उससे बात हो गई थी चार सो रुपय में उसे मत्रा और मत्रा के दोनों मंदिरों ब्रंदावन ट्रॉप करना था मंदिर गुमा के तो सुबह उन्हें उठाया मैंने थोड़ी सी किलिफ इसमें द्वारकादिस मंदर की डाल अब साम को जब साढ़े चार बज़े में दुबारा से जाएं इस्टेशन पर आएं तो अब आई से बिसबास नहीं मालोगे साढ़े चार बज़े से लेके अभी तक मेरे को एक रुपय की कोई सवारी नहीं मिली है तब से लेके हाँ अभी तक खड़ा गगा हूँ और दो दो चक्कर दो रोजाना लगी जाते हैं बुरे से बुरे दिन भी अज नहीं है तो नहीं है और अभी वाई सावार यहां दिख रही है पीछे से आथ हुई तो मैं अधर ही जा रहा हूँ फिर बाद में बात करूंगा फाइनली मेरा एक शक्कल लग गया अभी अभी में चक केरल से या कहीं और से भी थे मैंने इतना पूचाने जूटनी कुलूंगा लोग उन दोनों भाईयों को ना तो हिंदी आती थी केवल इंग्लिस और अपनी वासा थी वो उसमें बात कर पा रहे थे तो लगबग 10 मिनट तक वो समझाई नहीं पाए उन्हें जाना कहा है आख करने पड़े उससे एक चक्कर के लिए 15 मिनट उनसे मूण मानना पड़ा 15 मिनट तक मूण मारने के बाद जब समझ में आया कोने जाना कहा है उसके बाद चोड़ के आया हूं तो अब साम हो गए चुकी है लगबग आट बजने को हैं हम भी निकलने हैं अपने घर के लिए तो चलिए दोस्तों घर जाके आप घर पहुंचके मिलते हैं आपसे घर जाके ही बात करेंगे इसा जो मत्राज जंक्सन पर हुआ है जो भाई दो आए थे जिनको हिंदी नहीं आती ति अक्सर यहां ऐसा हो जाता है इस्टेसन पर कई बार फोनर्स भी आ जाते हैं तो बात क होता हुए जगा का जैसे ही अडर्स का नाम आता तो बागी साडब बात हैं हम कहते ते ने बताया इस जगे जाने की च्छोड़ देंगे यहां के इतने पैसे बता तु चलना ही नहीं चलना तो ऐसे ही मैनेज करना पड़ता है क्या उपह आप गोडों वाले हैं हमारे दिख करनी असे दोस्त अबना तो जब भी ऐसा होता है को फॉर्णर बगरा या कोई ऐसा जिसको इंदी नहीं आती है तो लोग खीस्तान अपनी भासा में अलग लग बाताय करते हैं तो हम लोग उसका भरोद भी करते हैं और मैं खुद की अपनी तारिफ नहीं करूँगा ऐसे आरा चुके अपने घर पे अपना काम खतम करके गीता मेरे लिए चाय बना रही है और आज आपसे थोड़े सा एक रुक्यस्ट करनी आया आज में जो दो भाई मैंने अपने ब्लॉग में पीछे दिखाया दो भाई मिले थे जिनको हिंदी नहीं आती ती काफी मेनत के बाद मैंने जोड़ा तो उन दो भाई होने मेरी मेनत का फल मुझे देती आप पैसे मिल गए लेकिन जो आप लोगों के लिए जो मेनत कर रहा है उसमें भी काफी मेनल लगती है तो थोड़ी जा सस्क्रिप्शन बढ़ती है अगर आपको वीडियो आज की अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें ज्यादा से ज्यादा कमेंट करें तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को करते हैं मिलते हैं कला आप से दूसरे वीडियो में तब तक के लिए रादे रादे नमस्कार